बड़ी तक्लिम से चुपता है, सच की चोच नोकिली है, सच इसलिए ताना रहता है, छूट के तहे खोकली है, परक करती नहीं तिनका, सब बराबर तोलती है, हो चितने मूँ उतनी बाते के सुर्खिया सच बोलती है, सच कहे, सच सुने, सच देखे, इंडियनाइज 24 न्यू की ऐड्ली सच, इसच नहीं हैं, सबस्क्रादी नहीं है, यहिए टोलाई नहीं है, सबस्त्राइज 2 नहीं है। दोल्र का मेल होस सब्स्पेंस होता है एंड तक के लिए वैसा कुछ था नहीं मूवी मतलब एकदम ओके-ओके मतलब बहुत डीटेल में दिया है उन्होंने मतलब कुछ भी बता है और इतना मतलब अच्छा नहीं है अच्छा एक्टिंग स्टार्स पी अच्छी है बट मूवी का जो मतलब स्टॉरी लाइन है वो अच्छा नहीं मतलब गाने कौन से भी चीजे पर बनाया है मतलब कोई सेंजी ही नहीं है सौंग का आउड ओफाइव तू स्टार्स त्री ओके मुवी ओके थी इतनी ज्याद अच्छी नहीं और वन टाइम वाच ही है स्टोरी स्टार्टिंग इंटर्वल के पहले वाली स्टोरी ओके इंटर्वल के बाद एंडिंग गुड है अच्छी है मुजिक तो मतलब नाई बोलो ताहँच अच्छी मिजान जाफरी तो है उसकी एक्टिंग अच्छी है एंड लड़की की भी ओके ठीक है तरी एक्चली बहुत बोरिंग थी मुवी आइनो की रोमांटिक मुवी थी बहुत लेंदी थी और रोमांटिक के लिए इतनी लेंदी होनी चाहिए थी स्टोरी वस फाइन बट लास्में वह एंडिंग कुछ तो साद वाला था थी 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 एंड़ाफ बहुत बोरिंग थी बहुत बोरिंग थी बंसाली ग्रूप से यह एक्सपेट नहीं किया था नहीं कुछ रहेगा फिल्म में थोड़ा भले ही थोड़ा लंबा खीच दिया मुवी को लेकिन कुछ स्टोरी लाइनप ही नहीता उसमें डायरेक्शन ओके-खाथ बत मुवी बहुत बेकर लगा एंडिंग भी बहुत बेकर था सिफ मुवी से जाधAY यशा लग रहा था गाहने मुवी में सौंश में सौंवी बनाई है अक्ट्रेस के अटिंग थी थी अक्सर की ओके-खाथ वेस्ट उफ मन बस्तारे प्रयर में पर प्रयत दान।